दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग Indian Geography में भारत के प्रमुख नदी बांध है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फोर्टी क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में बेल आइकन है उसे ऑन कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये टोटल फोर्टी क्वेश्चन है, आप इनमें से कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो देखिए, यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है, भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? तो देखिए, करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, टिहरी बांध जो है ये भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टू है, टिहरी बांध किस नदी पर बना हुआ है? देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये पूछा जा चुका है। तो टिहरी बांध जो है ये भागीरथी नदी पर बना हुआ है। टिहरी बांध भागीरथी नदी पर बना हुआ है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भागीरथी नदी पर कौन सा बांध बनाया गया है? तो देखिए, तो हमने अभी बताया कि भागीरथी नदी पर टिहरी बांध बनाया गया, टिहरी बांध ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार है, टिहरी बांध किसके संगम पर स्थित है? टिहरी बांध किसके संगम पर स्थित है? तो ये भागीरथी और भिलांगना के संगम पर, याद रखना है, भागीरथी और भिलांगना के संगम पर स्थित है, डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, सरदार सरोवर बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर है? सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? तो ये नर्मदा नदी पर है, नर्मदा ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? इंदिरा सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो ये नर्मदा नदी पर, नर्मदा नदी पर स्थित है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है? नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है? करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, कृष्णा नदी पर बना है। क्वेश्चन नंबर आठ है, नागार्जुन सागर बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? तो करेक्ट आंसर ये हो जाएगा आंध्र प्रदेश में। नागार्जुन सागर बांध भारत के कौन से राज्य में है? आंध्र प्रदेश राज्य में है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, अलमाटी बांध किस नदी पर बना है? तो देखिए, अलमाटी बांध ये कृष्णा नदी पर बना है, कृष्णा नदी ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, भारत में सबसे लंबा बांध है? तो भारत में सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध है, हीराकुंड ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? हीराकुंड बांध किस नदी पर बना है? तो ये महानदी पर बना है, याद रखना है, हीराकुंड महानदी पर बना है। निम्नलिखित में से कौन सा बांध है विश्व का उच्चतम गुरुत्वीय बांध है? विश्व का उच्चतम गुरुत्वीय बांध कौन सा है? भाखड़ा बांध, भाखड़ा बांध है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बनाया गया है? भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बनाया गया है? सतलज नदी पर। सतलज नदी पर बनाया गया, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। पोंग बांध का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया है? तो पोंग बांध का निर्माण जो है ये ब्यास नदी पर किया गया। ब्यास नदी, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। बाण सागर बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? बाण सागर बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? तो ये सोन नदी पर हुआ है। सोन ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, कालागढ़ बांध किस नदी पर बना हुआ है? कालागढ़ बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो ये रामगंगा नदी पर, रामगंगा नदी पर बना हुआ है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है, निम्नलिखित बांधों में से एक सिंचाई के लिए नहीं है। कौन सा बांध जो है इसमें से सिंचाई के लिए नहीं है? करेक्ट आंसर ये हो जाएगा शिव समुद्रम जो है सिंचाई के लिए नहीं है। बाकी ये तीनों भवानी सागर, कृष्ण राज सागर और भाखड़ा नांगल तीनों यहाँ पर जो है सिंचाई के लिए है। गोविंद बल्लभ सागर स्थित है, गोविंद बल्लभ सागर स्थित है उत्तर प्रदेश में स्थित है। Uttar Pradesh option A correct हो जाएगा। फरक्का बैराज का निर्माण हुआ है, फरक्का बैराज का निर्माण हुआ है तो हुगली में पर्याप्त जल प्रवाह बनाए रखने हेतु, ठीक है। फरक्का बैराज का निर्माण हुआ है हुगली में पर्याप्त जल प्रवाह बनाए रखने हेतु इसका निर्माण किया गया है। सी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दामोदर घाटी निगम की परियोजना में कौन सा बांध शामिल है? तो देखिए इसमें जो है पंचेत, मैथान, कोनार और तिलैया, ठीक है। दामोदर घाटी निगम में जो है ये यहाँ पर चारों शामिल है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ये चारों बांध शामिल है। निम्नलिखित बांधों में से कौन सा बेतवा नदी पर बनाया गया है? तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, राजघाट बांध जो है ये बेतवा नदी पर बनाया गया है। रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है, रानी लक्ष्मीबाई बांध अवस्थित है, करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, बेतवा नदी पर अवस्थित है रानी लक्ष्मीबाई बांध। रणजीत सागर बांध अवस्थित है, रणजीत सागर बांध अवस्थित है रावी नदी पर, रावी नदी पर अवस्थित है। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी फोर है, राणा प्रताप सागर बांध का निर्माण निम्नलिखित में से किस नदी पर किया गया है? तो देखिए करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, चंबल नदी पर। राणा प्रताप सागर बांध का निर्माण जो है चंबल नदी पर किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा जलाशय चंबल नदी पर बना है? कौन सा जलाशय चंबल नदी पर बना है? राणा प्रताप सागर जो है ये चंबल नदी पर बना है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा।
गांधी सागर बांध निम्नलिखित में से किस एक का भाग है? गांधी सागर बांध किस एक का भाग है? चंबल परियोजना का भाग है। चंबल परियोजना ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चंबल नदी पर कौन सा बांध निर्मित है? चंबल नदी पर कौन सा बांध निर्मित है? गांधी सागर बांध निर्मित है। गांधी सागर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नांकित में से कौन सा ऐसा बांध है जिसका प्रमुख उद्देश्य सिंचाई की अपेक्षा बिजली उत्पादन अधिक है? तो कौन सा बांध है जिसका प्रमुख उद्देश्य सिंचाई की अपेक्षा बिजली उत्पादन अधिक है? तो ये है गांधी सागर बांध। गांधी सागर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। प्राकृतिक बांध जो ऊंच घाटी में पाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? प्राकृतिक बांध जो ऊंच घाटी में पाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? तो देखिए उसे जो है तटबंध, तटबंध कहते हैं। बी करेक्ट हो जाएगा। मुल्लई पेरियार बांध का झगड़ा किन राज्यों में स्थित है? किन राज्यों से संबंधित है मुल्लई बांध का जो झगड़ा है? तो ये तमिलनाडु और केरल से संबंधित है। तमिलनाडु और केरल ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। फरक्का बांध का निर्माण किस लिए किया गया है? फरक्का बांध का निर्माण किस लिए किया गया है? कोलकाता बंदरगाह की सुरक्षा के लिए। कोलकाता बंदरगाह की सुरक्षा के लिए किया गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्नोक्त बांध एवं नदी के जोड़ों में से किसका मेल सही नहीं है, सही नहीं बैठता है? तो इसमें बताना है कौन सा मिलान जो है गलत है, मतलब कौन सा युग में जो है मतलब इसमें गलत है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर गलत है। टिहरी जो है यमुना नदी पर नहीं है। टिहरी बांध कौन से नदी पर है? भागीरथी, याद रखना है, भागीरथी। टिहरी भागीरथी पर है। मेट्यूर जो है कावेरी पर है। भाखड़ा नांगल जो है सतलज पर है। हीराकुंड जो है महानदी पर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग में सही सुमेलित नहीं है? तो पहला जो है सुमेलित नहीं है, तिलैया बांध जो है कावेरी न, कोनार नदी पर नहीं है। तिलैया कहाँ पर है? बराकर नदी, बराकर, बराकर नदी याद रखना है। बाकी तीनों करेक्ट है। सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर, गांधी सागर बांध चंबल नदी पर और नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी पर, तीनों यहाँ पर करेक्ट है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। तो देखिए यहाँ पर पहला दिया गया है हीराकुंड। तो हीराकुंड बांध जो है किस नदी पर है? महानदी पर। हीराकुंड महानदी पर है। तिलैया, तिलैया जो है ये बराकर नदी पर। सरदार सरोवर, सरदार सरोवर नर्मदा नदी पर और नागार्जुन जो है कृष्णा नदी पर, ठीक है। तो यहाँ पर कूट में ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। शिव समुद्रम जो है केरल में नहीं है। शिव समुद्रम कहाँ पर है? कर्नाटक में। कर्नाटक आपको याद रखना है। बाकी तीनों करेक्ट है। नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश में, जवाहर सागर राजस्थान में और गांधी सागर जो है मध्य प्रदेश में, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, नागार्जुन जो है कर्नाटक में नहीं है। नागार्जुन कहाँ पर है? तेलंगाना राज्य में, तेलंगाना, ठीक है, याद रखना है, तेलंगाना राज्य में है। बाकी तीनों करेक्ट है। लोअर सिलेरू आंध्र प्रदेश में, कोयना महाराष्ट्र में, पोंग जो है पंजाब में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग में सही सुमेलित है? कौन सा युग में सही सुमेलित है? करेक्ट आंसर ये हो जाएगा चंबल जो है ये गांधी, गांधी सागर, गांधी सागर चंबल परियोजना गांधी सागर पर है। चंबल नदी पर जो है गांधी सागर बांध स्थित है, तो ये करेक्ट है। बाकी तीनों जो है गलत है। अगला है, निम्न का मिलान कीजिए। तो पहला दिया गया है बांध, मतलब एक तरफ बांध और नदी, इसमें मिलान करना है। हीराकुंड बांध किस नदी पर है? तो देखिए हीराकुंड जो बांध है वो है महानदी पर। हीराकुंड कहाँ पर है? महानदी पर है। पोंग डैम, पोंग डैम जो है ब्यास नदी पर है। टिहरी जो है, टिहरी भागीरथी पर है, टिहरी भागीरथी पर है। अथीन डैम जो है रावी पर है, ठीक है। तो याद रखना है आपको। तो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा कूट में option C, option C correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। जलाशय और राज्य को इसमें सुमेलित करना है। तो देखिए पहला दिया गया भद्रा, भद्रा जलाशय कहाँ किस राज्य में है? तो भद्रा जलाशय जो है कर्नाटक में है, कर्नाटक में है। भवानी सागर तमिलनाडु में है। गांधी सागर कहाँ पर है? तो गांधी सागर जो है मध्य प्रदेश में है और राणा प्रताप सागर जो है राजस्थान में है, ठीक है, याद रखना है आपको। तो इसका कूट जो है, इसका कूट कौन सा हो जाएगा? डी, डी इसका कूट सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित बांधों और उन राज्यों का मेल मिलाइए जिसमें वे स्थित हैं। तो देखिए यहाँ पर बांध और एक तरफ राज्य दिया गया है। तो देखिए पहला दिया गया है तुंगभद्रा, तो तुंगभद्रा कहाँ पर है? कर्नाटक में है, कर्नाटक में। लोअर भवानी कहाँ पर है? केरल में है। इडुक्की, इडुक्की कहाँ पर है? सॉरी लोअर भवानी जो है, तमिलनाडु में। लोअर भवानी कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। इडुक्की जो है केरल में। इडुक्की कहाँ पर है? केरल में है। और नागार्जुन जो है ये आंध्र प्रदेश में, नागार्जुन। तो मिलान करेक्ट कर लीजिएगा। तुंगभद्रा कहाँ पर है? तुंगभद्रा कर्नाटक में है। लोअर भवानी, लोअर भवानी तमिलनाडु में, इडुक्की, इडुक्की केरल में है और नागार्जुन जो है आंध्र प्रदेश में है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा कूट में ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है। तो दोस्तों भारत के प्रमुख नदी बांध, इससे रिलेटेड ये 40 क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। I hope कि वीडियो जो आपको पसंद आया रहेगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से ऑन कर लें। आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सकेगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ऑन रखें, ठीक है। और अपना स्कोर भी बता सकते हैं कमेंट में। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।